ये ओट सुप गईज कैसे आप सो भी लोग वेलकम बैक टो एधर के इम्टे वीडियो तो गईज आर जम लोग दुबार से के लिए जा रहे हैं GDA5 तो जैसे के आप सो भी लोग को पता होगा कि Diamond Casino से Statues चुराने के बाद पुलिस ने में बहुत ही पूरी तरह चेस कर रहा था और उसी के बीच चलती बाइक पर शोट मार के लेस्टर को बीच हाईवे पर डाउन कर दिया अबैर देको इस एक्सिडेंट के बाद मुझी तो नहीं लग रहा था कि लेस्टर जिंदा बचेगा तो इसलिए हम लोग ले लेस्टर वो भी मरा नहीं है उसको मतलब कि पुलिस वाले एक एंबुलेंस में लेकर जा रहे थे यहीं पता करने के लिए जैसी में लो संटोस पोचा तो अभी FIB वाले मेरे को नजर आगया एक होस्पिडल में और वो लोग लेस्टर को वहां से लेकर चले के सीधा कोर्ट में और वहां पर ले जाके उसे पांस स्याल की सजह सुना दी अब यार्दी को लेस्टर हमारा बहुत पुराना जिगरी दोस्ता है जिसने हमारी सो से भी ज्यादा बारी मदद करे है तो उसको हम लोग यूही नॉर्मली तो नहीं जाने दे सकते थे इसलिए हम तीनों ने मि पिठाया और FIB officers को मार के और पुलिस वालों को फिल एक दम चक्मा देका लेस्टर को बचा कर हम लोग इस जगह पर ले आए अभी फिलाल इस जगह पर सेफ तो है बट लेस्टर का भी कुछ पता भी निया कि वह गाड़ी के अंदर है या फिर नहीं है ट्रैफर बहुत कु मैं तो सुच रहता किसी ना किसी तरीकी से इस गाड़ी को छुपा लें बट यह है भी ट्रक इतना वड़ा कि किसी ट्रक के अंदर भी नहीं आ सकता तो भी नहीं से नॉर्मली ही लेकर जाना पड़ेगा अभी फिलाल यहां के जो बंदे हैं मतलब यह थोड़ा अजीब सा एरिया पुराने-पुराने से लोग यहां पर रह रहे हैं तो इससे कोई डरने की बात है नहीं बढ़ना चलो भी फटावट से हम लोग यहां से निकलते हो जल्दी से आगर गाड़ी में बैटो बाकियार अगर कोई बड़ सा ट्रक मिल जाता ना तो उसी ट्रक के अंदर हम लोग इस ट्रक को डाल ले दे तो गाइस है ट्रक चोड़ो मैं तो सुच रहा हूं कि इसको ट्रेन पर से लेकर चलते है जादा बैट रहेगा क्योंकि अगर हम लोग रोड के रास्ते जाएंगे ना तो सीधी सी बात है पूरी की पूरी जगा पर बहुत तगड़ी मुझे नहीं पता कि बैनी भी इसे खोल पाएगा या फिर नहीं तो चलोग आई से रभी ना फिलाल गयां पर हम तीन लोग जो इस वाले ट्रक के अंदर बैट चुके हैं अब पीछे वाला गेट नहीं कुल ला था इसले फ्रैंकलन भी अपने साथ आगे ही बैट गया है त इसके अगले वाली ट्रेंट को हम लोग यहां से पकड़ लेंगे बाक्यार यह जो जगह आप लोग देखी पारे मतलब कितनी अजीव सी है काफी जादे बंदा यहां पर मतलब कि टैंट बनाकर रहरा बट कोई नहीं यह लोग हमें कुछ भी निकलता हूं मुझे गवाली लकडी तोड़ी नहीं पड़ेगी और अभी फटबट से अपने ट्रेक को थोड़ा सा सूंसान एरिया पे लेकर चलते हैं जहां से हम लोग अराम से अपने ट्रेक को ट्रेन के ऊपर लोड़ भी करा लें और किसी को पता भी ने चले और कोई दिक्कत भी ना है वैसे जहां यह थोड़ा बहुत सूंसान सा है और मेरे साथ से अगर हम लोग यहां पर ट्रेन हाई जैकिंग करते हैं तो किसी को भी पता नहीं चलने वाला बाक्यार अपनी किसमत देखो कितनी अच्छी है मैं जस्ट यहां पर पोचाई हूं और सामने से ट्रेन आ भी गई है तो चलो मैं कोशिश करता हूं जल्दी से इस ट्रेन को उपर चड़ने की तो चलो गाईजर फाइनली तुम्हारा वाई एक ही बार में उपर चड़ गया तो चलो और अभी जल्दी से नहीं हम लोग यहां पर ऊपर चलते हैं और यह वाली जो ट्रेन है इसका मतलब में ड्राइवर ह उसको सबसे पहले गाईजर में को मारना पड़ेगा विचारे को कुछ पता ही नहीं चला है इदर हुआ क्या है तो वह बैठा तीरी यहां से तो चलो फिलाल यहां पर मैंने उसका तो मत्ता यहां पर फोर डाला है वह जल्दी से यहां पर एक बार हम लोग नीचे उतरते है और फटवट से चलते हैं सीधा एंजन के अंदर तो चलो गाईज यार फाइनली यहां पर मैं एंजन के अंदर आ चुका हूँ तो अभी जल्दी से सबसे पहले नहीं इस वाले ट्रेन को यहां पर मैं रोक लेता हूँ और यहां पर जो में इसका ड्रैवर है ना इसको इसक के अंदर बैठे रहें दो तो कोई ना कोई गरबड होगी अगर यह इसके अंदर रहेगा तो वैसे ठीक है इसे बीच रास्तु में फैक देंगे किसी को अपने उपर शक भी नहीं होगा तो अच्छा लगार अभी जल्दी से अपनी ट्रेन को पीछे लेकर चलते हैं वाकिया अपनी ट्रेन को एकदम रिवर्स में लेकर आचका हूँ तो वो दिखो सामने की तरफ में अपनी गाड़ी खड़ी है और साथ ही ट्रैवर वगएर भी उधर खड़े हुए है और इस टाइम पर ना गाइसर मेरे दिमाग में बहुती अमेजिंग आइडिया है कि आकिरकार ह इस टाइप का होगा यह काफी जदर रिस्की है अच्छा लोग आईसर अभी ना फिलाल यहां पर मैं एंजन से बाहर आ चुका हूं तो अभी जल्दी से अपनी गाड़ी लेकर आते हैं और इस टाइम पर नहीं काम है हमें जल्दी से जल्दी करना है कहीं ऐसा नहों कि तो भाई सब यह ट्रक क्या यार इतना ज़्यादा वेट है ना इसके अंदर तो अच्छा लोगाइस यार फाइनली जैसे तैसे करके मैंने अपने ट्रक को यहां पर कंट्रोल में लिया है वरना यार यह बहुत ही खतरनाक तरीके से आउट ऑफ कंट्रोल हो गया था मतलब क समझ ही नहीं आ रहा था आकिरकारे से लेकर कहां जाओ यार मैं इसको यहां तक लेकर आ गया तो उसके बाद भी मेरे को बैक ले जाना पड़ा क्योंकि यह सीधा पलटनी वाला था और नीच जाकर गिरता और साथी मतलब लेसर तो उसको चोट लगती साथी अंदर फ्रैंक कोई दिखत की बात नहीं अभी जल्दी से अपना काम हो चुक है ट्रक से बाहर निकलते हैं और यहां पर अपनी ट्रें को लेकर हम लोग यहां से निकल लेते हैं बाकियार सची में बहुत ही बुरी तरह मैंने स्कोट का दिया है वागि फ्रैंक लिन तो अपना वही पर बै कर मैं निकल लेता हूं सीधा लोस सेंटोस के लिए बाकि मुझे पता है पहुचने में थोड़ा बोट टाइम लगेगा क्योंकि ट्रें को लेकर उसी जगह से निकल ले हैं जहां पर हम लोग पिछले दो दिन से चुपे हो थे बड़ कोई दिकत की बात नहीं अभी हम लोग एकदम सेफली पहुच जाएंगे लोस सेंटोस बठा लोस सेंटोस में जाकर हमें थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आने वाली है बाकियार देको बैनी को तो मैंने कॉल करके बोल दिया है कि जल्दी से उसी जगह पर पहुच जा मतलब कि वो अपने पुराने वाले गिराज मे कैसे जो भी करेगा लेस्टर को भार निकालने की पूरी कोशिश वो करने वाला है तो उसको हमने बोल दे जल्दी से वहाँ पर पहुच जा क्योंकि अभी हमें पहुचने में आप जादा डाइम जागने वाला आधा रस्ता ओल्रडी कवर हो चुका है तो चलो गाईस यार की मैं अपनी ट्रेन को लेकर पहुच चिकाओं सीधा लोस साइंटास के लिए बाक यार एक सेकिंड अभी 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 अपनी ट्रेन ना गाईस यार मतलब की डीरेल होते होते हैं यह पट्री से उतर जाती क्योंकि मैं इसको बहुत तेज भगाता भगाता लाया हूं तो च की मतलब थोड़ा एकदम बगल से होता हुआ तो नहीं जाएगा बढ़ा यहां से होता हुआ जरू जाएगा और अभी हम यहीं पर है तो चलो यार थोड़ा सा ओर आगे चलते हैं वहीं पर मैं अपनी ट्रेन रोकूंगा ताकि मैं जल्दी से बैनी के गिराज में पहुच यहां पर पहुच गया काफी जल्दी तो चलो गाइस यार फाइनली हम लोग अपने ट्रेन को लेकर यहां पर भी पहुचने वाले हैं वाकित और अच्छी बात यहां पर ओटोमेटिकली रेड लाइट थी वरना एकाथ बंदे की गाड़ी तो बहुत ही बुरी तरह ठुकत तो यह काम करता हूं थोड़ा सा आगे लेकर चलता हूं वहाँ पर बेस्मेंट है वहाँ पर अपने ट्रेन रोकेंगे इस गाड़ी को निकालेंगे और फड़ावट से लेकर चलेंगे सीधा बैनी के बास और फाइनली हम लोग बेस्मेंट दग भी पहुच चुके हैं क्यूस्रा में फराइनली यहाँ पर बious लाकर मैंने इसे रोक दिया खालो मजब घरलकें अवहाँ पीछ से यह पाहर नो Chapo और इसने यह क्या ही कचड़ा कर डाला है मैंने एक तम सही तरीके से खड़ी करी थी वट कोई दिकत की बाद में भी जल्दी से इसके अंदर बैठते हैं तो चलो गाइस यार फाइनली जैसे दसे करके मैंने से आगे की तरफ में तो ऊपर चड़ा लिया है बाक्यार अगर ये एक बारी को पलट के भी नीचे गिर जाना बास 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 यही मैं चा रहा था तो चलो फाइनली मैंने इसे बाहर निकाल दिया है और ये जो बाकी जो ट्रेन है ना ये पीछे वाली रिवर्स पर्द मतलब एक आधकी स्पीट में सेट हो गई है और ये दियान से दिखो नहीं दीरे दीरे पीछे जाए जा रही है तो इससे जाने तो भाड में जाए हमारा एक्सिडेंटी होगा हमें मतलब नहीं है तो चलो अभी न जल्दी से यहां पर अंदर से जाएंगे ना बहुत ज्यादा बढ़िया रहेगा तो की काई सारा मीना फिलाल यहां पर मैं इस प्रेजन ट्रक को लॉस एंट ऑस की एकदम पतली पतली गलियों से लेकर पहुचने वाला हूं सीधा बैनी के गिराज में बस मुझे आगे वाले कट से लेकर रोड बन गया हूं मतलब इतनी पतली पतली गलियों में जब से चला रहो ना वाई एक दम बड़ी अतरी किसे से में लेकर पहुचने करवाई है मतलब मॉडिफिकेशन नहीं करवाई इसने गिराज को लगा थोड़ा एक्स्टेंड करवाया है तो मतलब पहले इसका गिराज सिर् आपर अंदर चलकर मैं देख लेता हूं यहां पर तो शाय से बैनी नहीं है तो जहां तक मुझे लगता है जो इसने नहीं वाला ओफिस बनवाया रहा उसी के अंदर यह होगा बागे एक सेकिंड यह गराज बैनी का है यह रेस्टोनेंट निया वैसे रेस्टोनेंट टाइ यहां पर प्ले स्टोशन वगरा खेलने के लिए तो अभी नगाज़ार एक काम करता हूं ऊपर चलकर देखता हूं यूगी बैनी ने जो काम करवाया ना अपने गिराज में बहुत ज़्यादा मेरे को तकड़ा लग रहा है और ऐसा लग पैसा शोरूम से कमा रहा है वो सार कर वो है कहां पर बट एक सकिंड यहां पर नीचे की तरफ में एक फ्लोर ओड था तो भी जल्दी से ना वहां पर चलकर देख लेते हैं क्या पता वहीं पर बैठा हो वैसे जहां तक मुझे लग रहा है वो नीचे होगा क्योंकि उसने बेसमेंट है बनवाई इसलिए तो व पर बैनी को पुरे को पूरा सीन बता दिया कि ऐसी ऐसी बात है यह जो गाड़ी है यह कोई नॉर्मल गाड़ी नीए प्रीजन वालों की कोई स्पैशल वीकल है जिसे हम चुरा कर लाए है वो इसका जो गेट है वो नहीं खुल रहा है बाकि यार पता नी क्या ही सीन है इसक पर बैनी देख रहा है कि आकरकार इस गाड़ी को जो है कैसे अनलोग किया जाएगा मतलब किया को यह जुका मैंने काफी जादा रिसकी है ऐसा भी सैट आप उसक्त है कि गाड़ी का जैसे हम लोग गेट खोल नहीं कोश्चिस करें गाड़ी ब्लास्त हो जाए या फिर कहीं बिजनस वर्क को लेकर तो मैं सोच रहा हूं कि जाकर उससे एक बारी मिल आऊं बाकि इतना ज्यादा शोर कहां से आरा मुझे सबसे बहले तो वह देखना पड़ेगा तो ओके गाइस यह देखो बैनी नहीं यहाँ पर लेकर आ चुका है सीधा लेजर ड्रिल और यह जो गा साम करता हूं वहां पर अंडर्वर्टर माफिय से मिल करा आजाता हूं पता नियार क्या डील है क्या बाता है बाकि तो यह दिक्कत की बात नहीं बाकि यह इतनी ज्यादा प्यारी गाड़ी है कम से कम इसका जो रूफ टोप है वो तो खुला ही रहना चीए तो भी जल्दी स इसको नहीं जल्दी से लेकर यहां से निकल लेता है बट एक सेकिंड रूफ टोप खुलने की कोई भी जरूत नहीं है यहां पर जो मेरे कपड़ है कहीं पुलिस वाले देखना ले क्योंकि वह देख लेंगे प्रिजन गार्ड यह जा रहा तो मेरे को सबसे पहले पकड़े क्योंकि जहां तक मुझे लगता है जो लास्ट हमने सीन करा था था थोड़ी बहुत गरवर हो सकती है इसलिए उपर का जो टोप है फिलाल मैं सोचरों की कवरी कर लूँ उसके बाद आगे चलूँगा ज्यादा बड़े रहेगा बाकि यहां पर जितनी वी बंदे मिरसे डर जा रहे हैं और गाड़ी भाड़ी भी आ रहे हैं इसी जगहा पर और देखते हैं आकिरकार क्या ऐसा सीन हुआ और क्या न्यूज आई है यहां पर मुझे अंडर वर्टर माफिया ने मिलने के लिए बुलाया था और गाइस यह तो एक बहुत ही तकड़ा शूरू मैं कार्स का जिसके अंदर यार एक शेक बहुत तगड़ी तगड़ी लगजरी कार खड़ी भी है तो गाइस यहां पर फिलाल यहां पर में गेट पे तो कुछ जादा ही भीड़ हो रही है मैं काम करता हूँ अपनी गाड़ी को नहीं यहां से मैं पीछे लेकर चलता हूँ वहां पर जर एक एंट्रेंस हो रहा है उसके अपनी घड़ी को नहीं पर लेकर चलते हैं तो चलो गाएस अब इना जल्दी से सबसे कॉले मैं अपनी बहले अपनी दूह से जो कैसा है मतलब पहले मुझे लग ड़ा था कि यहां पर सेवर रह यहां बना हूए और बता हूं अपना बैनी जो है वह अच्छी मोडिफिकेशन करता है और सामने की तरफ में खड़ी हुई है लंबोग नी स्यान राइट साइड में लंबोग नी रेविंटन है यह पता नी कौन सी कार है यह मैं पहली बार ही देख रहा हूं बढ़ा अभी यह सीन है कि ओफिस में कोई भी बंदा नहीं है तो चलो कोई नहीं यहां पर जो में बॉस का रूम है जहां पर अंडर्वर्टर माफिया होगा शाय से अंदर ही होगा वरना उससे कॉल करके तो मैं पूछी लूगा तो चलो गाइस जार देखो वो अंदर ही बै नहीं चाहिए मतलब कि यह लूग चाहते है कि जितनी भी इनकी कार्स की मोडिफिकेशन है वो सारी के सारी बैनी कर दे यह तो अपने साथ धोके बाजी हो जाएगी क्योंकि फिर अपना कार का बिजनस बंद हो जाएगा तो मैंने इसको बोल दिया कि मैं सोचके बता अपने से बड़ा शोरूम तो नहीं है बटा है इनका जो एरिया है वो बहुत जादा तकड़ा है मतलब कि पहले ही दिन में मेरे को लग रहा है इनकी काफी सारी कार्स जो है बिग चुकी होगी बट कोई दिक्कत की बात नहीं अभी जल्दी से मैं अपनी गाड़ी में अपनी गाड़ी को लेकर सीधा बैनी के गिराज में पहुचने वाला हूं बस मुझे आगे वाले कट से अपनी गाड़ी को राइट लेना है बाकि अर्दे को पतली स्ट्रीट में गाड़ी ड्राइव करके मेरी ड्राइविंग भी काफी ज़्यादा अच्छी हो गई है और दोनों गेट इसने बाहर निकाल दे हैं और लेसर की हालत भी काफी ज़्यादा खराब लग रही है तो अच्छा लोगाइसर अभी ना मेरी फिलाल यहां पर लेसर से बात हो चुकि है और लेसर कह रहा है कि अब ना यह कभी भी पहले की तरह नहीं चल पाएगा क्योंकि उस एक्सिदेंट में गाइसर की दोनों की दोनों टांगे जो है खराब हो गई है और इसके लिए ना गाइसर अभी हमें वील्चेर लेनी पड़ेगी बाकी तो है लेसर कह रहा है कि कुछ भी मामला भी ठीक नहीं हुआ हो शकता है कभी भी एफाइवी वाले हमारा अपता करकर हमारे उपर अटाक करने आ जाए तो इसलिए ना गाइसर लेसर कह रहा है कि एक सेक्रेट बेस ओर है अभी इसको ना वहाँ पर लेकर चलना है और इसके बाद हमारे पास कोई भी छुपने के लिए जगार नहीं है चलो कोई दिक्कत की बात नहीं फिलाल इसने ट्रैवर और फ्रैंक्लिंग को यहीं पर रुकने के लिए बोला है अभी जल्दी से ना गाइसर एक काम करता हूं सबसे वहले न अपनी गाड़ी को मैं उपर से कवर कर लेता हूं ताकि कोई भी दिक्कत ना है और फट अफट से वहाँ पर चलेंगे देखते हैं क्या सीन है लेसर कह रहा बट कोई दिक्कत की बात नहीं जब तक लेसर अपने साथ है तब तक कोई भी दिक्कत हमें नहीं आएगी तो चलो गाइसर अभी ना फिलाल में अपनी गाड़ी को लेकर पहुचने वाला हूं से लेसर के न्यू सीक्रेट बेस पर जहां पर मुझे लेसर ने जाने के लिए कहा था बस मुझे इस वाले कट से अपनी गाड़ी को राइट लेना है वाग यह जो गाड़ी है ना सच्ची में एकदम उपी है और लोग है तो लैसर ने मुझे यहीं तक आने के लिए कहा था उसके बाद है अभी जल्दी से उसके अंदर चल कर देखते हैं आखिरकार कैस लेसर जल्दी से आ जाये कहा पर रहे गाए इसकी हलत गाइजर काफी ज़्यादा खराब है इसलिए यह बिल्कुल भी सही से चल नहीं पा रहा है तो चलो कोई दिक्खत की बात नहीं अभी फिलाल इसको ने एक बारी आ जाने जेते हैं अंदर की दरफ में इससे मैं पूछ जो है हमारे उपर ना है तो चलो और अभी ना फिलाल मैं तो यहां तक आ गया हूं वाकि लेस्टर भी अपना भाग कर आ रहा है जैसे तासे करकर इसके लिए जल्दी सल्दी वील्चेर लानी पड़ेगी वरना यारी बिल्कुल भी सही से नहीं चल पाएगा तो चलो और अ अभी ना फिलाल यहां पर लेस्टर ने जो है पिन कोड डाल के वाला गेट खोल दिया है तो चलो यह जल्दी से यहां पर अंदर चलते हैं और देखकर आते हैं कि आकरकर लेस्टर का यह वाला सीक्रिट बेस कैसा है वैसे आर देखने में तो यह काफी ज़्यादा बढ़ि अभी जल्दी से बाहर चलते हैं और देखते हैं क्या सीन है मतलब यह जगा मेरे को कहीं से भी सीक्रिट बेस नहीं लगरी तो गाइसर एक तो ना मुझे यह नी समझा रहा कि आकर का लेस्टर बाहर क्या कर रहा है मतलब कि मैं इतनी देर से अंदर आ गया ह। अभी फिलाल म परसनल ओनली और यहां पर ना लेस्टर ने एक बहुती तगडी टैनल बनवा रखी है और यह टैनल कहां पर जा रहे है यह मुझे देखना पड़ेगा तो यहां पर अभी फिलाल यह वाला गेट तो लॉक है तो पता नहीं है लेस्टर ने कैसे लॉक कर रहा है वह इसके है जो पुलिस वाले हमार साथ करना चाहरे है तो अच्छा लोगाइस अभी ना मेरी फिलाल यहां पर लेस्टर से बात हो चुकिए और लेस्टर कहा रहा है कि जब FIB उफिसर से इसे अरेस्ट कर रहा था तो उनमें से किसी एक FIB उफिसर का जो वोकिडोगी है वो लेस्टर उनकी खुद की सिक्योरिटी तो है यहांसे निकल लेते हैं सीधा फ्रैंकलिन और ट्रेवर को वी जाकर बात बतानी पड़ेगी क्योंकि अब यहां पर वापिस मत आना क्योंकि ऐसा सीना भी लैस्टर पूरा यहां पर सेफ रहना चाहता है अगर हम लिग बार बार यहां प सबकती एक सब्सक्राइक करें एक सब्सक्राइब क्षाइज करें वालब इपनी गाड़ी लेकर सीदा पहुचने वाला हूं बस मुझे पनी गाड़ी को इस वाली कषट से हलका सा लेट लेना है बाग यहांप लेक्ट पारूए कितनी ज़ादा तकरी डृफट मारी थी तूर लोग यहांपर बैनी के गिराज में पहुच गए है अभी जल्दी से नकाइस यहांपर मैं ट्रैवर को बाहर बुला लेता हूं और अभी यह भी ना मिरेको यहांपर लेस्टर का लेकर चलता हूं जल्दी से अपने साथ चलने के लिए और साथ ही मैंने फ्रैंक्लिन को भी कॉल करके बोल दिया है कि जल्दी से उस लोकेशन पर पहुंचे और वो जो लुकेशन है गाड़ी में बाठते हैं और फटावट से देखते हैं क्या सीन है बाके भी एमिनेशन की शॉप से मुझे कुछ वैपन्स भी खरीदने है और साथ ही अपने लेक आर्मर भी खरीदना है तो अचलो यार कोई ने अभी जल्दी से मैं गाड़ी में आ चुका हूँ और यह ट्रैवर कहा रहा गया तो अच्छा लोग आईसर अभी ना फिलाल यहा सबस्क्राइब कर पहूं सीदा वाइन वी डिल्स और आगी तरफ में ना गाईजार एक शॉप है तो जल्दी से वहाँ पर चलते हैं उसके लिए मुझे अपनी गाड़ी को यहीं पर खड़ा करता हूं और बड़ी अवडिया ऐसी गंस जो अपने लिए खरीद लेते हैं व फिलाल यहां पर जो सबसे बेस्ट आर्मर है यह हम ले लेते हैं क्योंकि अभी जो लड़ाई है मेरे साब से बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होने वाली है तो अच्छे लोगाइसर अभी जल्दी से लकर हम लोग अपनी गाड़ी में बैठते हैं और बाकि यहां पर इस मतलब की फोटो है वह भेज देना था कि उसे मालूम पड़े कि आखिरकार कितनी ज्यादा सिक्योरिटी और क्या सीन है अब जल्दी से वहीं पर चलते हैं तो अच्छे लोगाइसर अभी ना अपनी गाड़ी लेकर सीधा उसी जगापर पहुचने वाला हूं जहां पर हमें उस मैं उस मंदे की location जो है मिली थी तो वो ज位 उस सामने की दرف हमाप माउंटेन दीख कार हो है न हमें सिधा iki माउंटेन के टैंप इस माउंटेन के टोप पर आज से पहले मैं एक बारा इक गया था तो यह सची मिना काफी जादा हुच ए हो उपर जाने में न हालत खराब हो जाएंगे तो चलो काईसर अभी ना फिलाल मैं अपनी गाड़ी को लेकर इस वाले माउंटेन के काफी ज्यादा उचाही पर तो पहुच चुका हूं बट यार अभी मेरे को और भी ज्यादा उपर जाना है मतलब कि यह जो आप देख पा रहे हो नहीं चाहिए सारी की सारी मेर पर नहीं जाना है पहले दूर से ना उस जगा की एक फोटो कीच कर बेश देनी है कि आखिरकार सीन के है सिक्योरिटी कोन से सब कुछ तो भी जल्दी से यहाँ पर थोड़ा सा पहले मैं आगे चल कर देख लेता हूं वाकि काफी सारे सिक्योरिटी गाड़ तो खड़े हैं जल्दी से मैं अपने मुबाइल के कैमरे से चेक कर लेता हूं आखिरकार सामने की तरफ में कितनी सिक्योरिटी है वैसे जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो उस तरफ में तो काफी सारे सौलजर्स खड़े वह हैं और यह ना ही मेरे को मिलिटरी वाले लग रहे ह बाकिया लेस्टर कहरा है कि यह जो सिक्योरिटी है ना हो सकता है बहुत जादा खतरनाक हो क्योंकि यह ना अपनी कंट्री की नहीं है यह सारी की सारी दूसरी कंट्री से आई है तो यहाँ पर लेस्टर कहरा है जितना हो सके दूरी दूर से ना इन सब को चुप चाप निप पता ही नहीं चला है सीन हुआ क्या है बट अभी फिलाल यहां पर जितने बंदे थे ना गाइस उन सबका दिमाग एकदम भड़क चुका है और इस सारे के सारे ना भाग कर हमारे पास आ रहे हमें मारने के लिए तो भी जल्दी से मैं काम करता हूँ यहां पर ना थोड़ा सा दूसरा रास्ता मेरे को पकड़ना पड़ेगा वरनाए सारा सीन खराब कर डालेंगो वो दिखो एक बंदा उधर से भी आ रहा है बट कोई नी तो गाइसर दिखो भी ना फिलाल बस मुझे आगे जाकर ना काफी सारे बंदे मारने पड़ेंगो और एक बंदे को दिखो वह मारे आगे जादेर नी टिकने वाले वी जल्दी से में अपनी एक फूट सेवन बाहर निगालता हूं और यहां पर नीचे से भी कोई बुलेट्स तो मार रहा बट पता नी चल अचा ये भी एक तो चलो भी फिलाल यहां पर मैंने इसको भी मार दिया एक बंदा ये था यह स्नाइपर असली काम आने वाले एक गोली में सारे बंदे अब जाने वाले यह दिखो एक बंदा ये बैठा इसका उपके तो इसको किसे ने वा रहा रहा है तो चलो भी फिलाल यहां पर जितने बंदे थे ना मेरे साब से सारे मारे जा चुकी है और पुलिस को भी आने में एक पर जयादा देर लगेगी निया जल्दी से काम करता हूँ यहां पर जो इनका मेंन प्लैन है वो कैंसल करवाकर यहां से निकलते था यह लोग यहां पर बैटकर अपना मेंदील कर रहे थे तो यह जल्दी से अगे चलते हैं और इस वालुट के अंदर चलकर देह। आए अपनी कार को उपर लाने में इतनी ज़्यादा दिक्कत होगी और यह लोग अपना यहां पर पुरकपुरा यह जो दो ट्रक सा लेकर आये हैं जिनके अंदर काफी ज़्यादा तगड़ी तगड़ी सूपर कार लोड़ीड है और यह जो सूपरकार है न शहीं से वह इन ही और दूसरे वाले में यह मेरे को पता नहीं क्यों मस्टैंग जीटी लग रहे है बट यार कोई दिक्कत की बात नहीं यह सब तो फाल्तों की बाते होगी अभी ना जल्दी से हम लोग इस रूम के अदर चलते हैं और वो जो बंदों को इन्होंने दूसरी कंट्री से बुला ने उस साइट से आकर यह वाला जो गेट है वो खोल दिया है और उसने अंदर से गाईजर मेरे यहां पर एकाद बुलेट बजा दिया है बट कोई दिक्कत की बात नहीं अभी नहीं जल्दी से सबसे बहले मैं यह वाला गेट जो खोल देता हूँ वैसार उसे नहीं इस तर करा केला हुआ था यहां पर इसका दोस्ते ओ भाई बजा दिवाई अच्छा हुआ कि अपने पास आर्मर था जो भज गए तो चलो काई सर अभी ना फिलाल यहां पर इस बंदे को मारने के लिए मैंने अपने हाथ में जो है नाइफ ले लिया है वैसे आर में से मारने नहीं काई भाग कर जाएगा मुझे समझ नहीं आ रहा भाई यहां पर ओके तो गई सर अभी बाई गई गई और वह लिखो वह जो बंदा यार एकदम आख हो के आगे से निगल कर चला गया वह जा रहा भाई तो इसके मैं एक शोट तो इसके पढ़ी गया और बिचारे का एक्सी में जाएगा वैसे चोड़ो इसको यहीं पर हैं देते कोई दिकत की बात नी वरना जाद ही बुरी तरह मौत हो जाएगी इसकी तो चलोगाई जल्दी से यहां पर हम लोग एक एक गमतलब की एक ट्रक लेकर यहां से निकल लेते हैं वरना कहीं ऐसा नहों कि पूलीस यहां पर आजाए वैसे भी जादा टाइम लगी गा नी पूलीस को आने में विफटरवर से गाड़ी में बैटते हैं और ट्रेवर को भी आने के लिए बोल देता हूं तो चलोगाई जार अबीना फिलाल यहां पर जो अपना ट्रक है उसका पीछे वाला जो ट्रंक है उसे तो मैं अबीना फिलाल यहां पर जैसे दैसे करके मैंने ट्रेवर का ठरक जो है यहांपर सीधा कर डिया है तो चलो अबीना फाल इनुसलोग के से करके मैं उसके निकल लेैं रिट है 흐न्रोगा आपने हमन्हें गया से लेका सो ब् συद्राई मैं और आलके यहां लां पता है लिक्त यहां पर अराम से उतार ले लिकिन इसे बहुत ही जादा बड़ी गड़बड हो रही है तो जैसे कि आप लोग यहां पर देख पा रहे हो फाइनली मैं अपने ट्रक को लेकर यहां पर हाइवे पर पहुचने वाला हूं और पूरे के पूरे रास्ते में आयर सची में बहुत जादा दिक्कत हुई है में दिक्कत इन पत्थरों ने करी है बट फाइनली जैसे दैसे करकर हम लोग अपने ट्रक को यहां पर लेकर पहुच चुके हैं बड़ा अभी ना फिलाल हमने बहुत बड़ी गलती करी हमें इन ट्रक को नहीं लाना चाहे था उससे बड़ी है जो पर स्ट्रेन को जाने देते हैं उसके बाद हम लोग यहां पर इसके अंदर से गाड़िया निकालेंगे और उन गाड़ियों को लेकर हम लोग जाने वाले हैं सीधा लोस अंटॉस बाकी तो अभी ना फिलाल में को यह नी समझा रहा कि ट्रैवर कहां पर रहा गया और लोग इसके ट्रैवर से रहा को लेकर आचुका है तो चलो अभी जल्दी से मैं अपने ट्रक को साइड कर लेता हूं लग लिए तो वहीं जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो भी ना फिलाल जो ट्रैवर लेकर आया था उसकी गाड़ी में यहां पर मैं आकर बैट चु जल्दी से मैंने अपनी गाड़ी को बाहर निकाल लिया है और जिस ट्रक को मैं लेकर रहा था उसके अंदर थी लंबॉगनी पहचान ना पाए और जहां तक मुझे लगता है मतलब यह पता ही जो गाड़ी है में इन उनी बंदों के लिए आया थी जिन बंदों को हमें मारने के लिए बुलाया गया था बाकियार एक सेगिंड ट्रैवर के आने का वेट कर लेता हूं पता नहीं वो कहां रह गया है तो ग स्टैंगों की और यह अपनी लेकर चलते हैं सीधा लोस सेंटोस तो चलो काईजर आज की इस वाली वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वाली वीडियो ची लगे हो तो फटावट से इस वीडियो को जाका लाइक कर देना इस वीडियो पर मैं एम करता हूं अल्ली आठ ल लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन है तो चलो काईज आज की सवाली वीडियो में गुडबाए